MAHAKAL FREEJOB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये Work From Home जो कि Jio कंपनी का एक वैकेंसी आया था, बहुत पहले आया था, अभी से समथिंग एक महीना हो गया होगा। और उसका जो है एचआर राउंड होल्ड पे चला गया था, जो कि बिल्कुल निःशुल्क भर्ती था, Work From Home का था। एंड उसमें समथिंग बारह सीवी रिज्यूम जो है सिलेक्ट हुए थे और टोटली थे बत्तीस रिज्यूम थे, समथिंग थर्टी टू थे, जिसमें से ओनली ऑन बारह सिलेक्ट हुए थे। और बारह सिलेक्ट होने के बाद में बारह ही जो है एचआर के पास में गए थे एचआर राउंड के लिए, और एचआर राउंड के पास में जाके वो रिजेक्ट हो गए थे। ठीक है, एंड तक देखना वीडियो तो सब कुछ पता चल जाएगा और जॉब भी मिल जाएगा। जिसका जिसका होल्ड आउट पे गया था उसका एचआर राउंड और उसका जॉब कैसे लगेगा, Work From Home में ही फ्री में लगेगा। लेकिन स्किप मत करना वीडियो को, अगर स्किप करोगे तो आपका ही नुकसान है, क्योंकि घर बैठे जॉब था वो Jio कंपनी का ही था। और इस बार भी मैं वही जॉब लेके आया हूँ, इसलिए मैं लेके आया हूँ क्योंकि पिछली बार का जो होल्ड आउट था उसको मैं हटाने के लिए आया हूँ। ठीक है, क्योंकि मेरा हर एक जॉब में गारंटी रहता है कि जॉब मैं दे ही दूँगा, और मेरा गारंटी और मेरा जो किया हुआ जो वादा रहता है वो मैं हमेशा निभाता ही हूँ। ये Work From Home का जो Jio कंपनी का जो FIRST PART अगर किसी ने अगर नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ जाके चेकआउट ज़रूर कर लेना। उसके बाद में ही फ्रेंड्स कॉल कॉल करना, क्योंकि आप बिना देखे अगर आप कॉल करोगे तो रिस्पॉन्स तो डेफिनेटली मिलेगा ही नहीं। होल्ड जो हुआ था और उसके बाद में जिसका भी रिजेक्ट हुआ था, बारह रिज्यूम थे, बारह रिज्यूम में से जिसका भी जिसका भी रिजेक्ट हुआ था वो इसलिए हुआ था क्योंकि उनका सीवी में बहुत सारा अपडेटेशन बाकी रह गया था। बहुत सारों ने, मैंने ऐसे ऐसे सीवी भी देखे थे जिन लोगों ने अपनी डेट ऑफ बर्थ में मेल आईडी डाल दी है, किसी ने पापा के नाम की जगह पे मम्मी का नाम डाल दिया, और किसी ने तो अपना होम लोकेशन एड्रेस ही नहीं डाला उसमें। किसी ने डिग्री किया था, किसी ने ग्रेजुएशन, कोई अंडर ग्रेजुएट या कुछ भी था उनका, उन लोगों ने पास आउट ईयर भी नहीं लिखा था सीवी के अंदर। प्रोफेशनल सीवी नहीं था और आप लोगों को प्रोफेशनल जॉब चाहिए वो भी घर बैठे, तो ये नहीं होता है ना। कभी भी किसी भी कंपनी में चले जाओ, मेरे अलावा आप किसी भी यूट्यूब में जाके सर्च कर लो किसी का भी चैनल, और वहाँ जाके आप अप्लाई करो, मैं गारंटी लेता हूँ, लिख देता हूँ स्टाम्प पेपर पे, भले आपका जॉब नहीं लगेगा। क्योंकि जब तक आपका खुद का सीवी रिज्यूम ही, किसी किसी को तो सीवी का भी मतलब पता नहीं था। मैंने आज ही टोटल छः जनों का मैसेज का स्क्रीनशॉट लेके रखा है जिनको सीवी का मतलब ही नहीं पता था। जिन लोगों का भी रिज्यूम और जो सीवी रहता है उन लोगों का उनका मतलब ही नहीं पता था। पता नहीं कैसे जॉब करेंगे ये लोग, समझ ही नहीं आता है। तो इस पार्ट में मैं वो वाला बात बताऊंगा जो कि पिछली बार में रह गया था। Jio कंपनी का जिसका भी रिजेक्ट हुआ था, बारह रिज्यूम थे, ठीक है, बारह लड़के थे जिसमें से कुछ लड़कियां भी थी, समथिंग तीन या चार लड़की होंगी, डेफिनेटली चार तो होंगी होंगी।
उन लोगों का जो है सीवी आज दोपहर के समथिंग में मैंने चेक भी किया था, मेरे स्टाफ लोगों ने भी चेक किया था और बहुत सारे लोग बोल रहे थे, बोले कि आपकी तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आता। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग सिर्फ ओनली दो जने ही काम कर रहे हैं, दो स्टाफ लोग छुट्टी पे हैं, पूरी तरीके से छुट्टी पे चले गए हैं, ठीक है, क्योंकि उनका पर्सनली प्रॉब्लम की वजह से वो लोग छुट्टी पे हैं वर्तमान में। एक महीने का समथिंग पे वो लोग छुट्टी पे ही रहेंगे। तो इसलिए जो है थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि कैंडिडेट बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया है और सोशल मीडिया होने की वजह से जो है आप जान ही सकते हो कि कितना सारा यहाँ पे मैसेज और कॉल्स आते ही हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो Jio में जिसका भी एचआर राउंड होल्ड पे था, जिसका रिजेक्टेड हुआ था फ्रेंड्स, उनके लिए मैं एक बात अच्छी खुशखबरी बता दूं कि उन लोगों को मैं यही Jio वाला ही मैं जॉब दे दूंगा, फ्री में ही दे दूंगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को फॉलो करना पड़ेगा जो मैं अभी बोलता जाऊंगा, ठीक है। क्योंकि मैं इसमें वैकेंसी नहीं बनाया था, क्योंकि मैं ऑलरेडी वैकेंसी बना चुका था, लेकिन उन लोगों का एचआर राउंड में रिजेक्ट हुआ, लोगों ने कमेंट किया, बोले कि हम लोगों का एचआर राउंड ही नहीं हुआ, क्योंकि सीवी ही आपका रिजेक्ट हो गया था, इसलिए एचआर राउंड ही नहीं हो पाया था। मेन रीज़न ये था। अब इसी को होल्ड आउट से और रिजेक्टेड से कैसे निकालना है वो उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ, और जॉब कैसे मिलेगी उसका तरीका भी मैं आप लोगों को बताता हूँ इसी वीडियो में, ठीक है। क्योंकि गारंटी मैं लेता हूँ हर जॉब का और इस जॉब का भी गारंटी मैं ही लूँगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स Jio कंपनी के लिए जिसने भी अप्लाई किया था, बारह रिज्यूम थे, जिसमें से जिनके भी रिजेक्टेड हुए थे उन लोगों का नाम जो है मैं ग्रुप के अंदर दे दूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर सभी का नाम का लिस्ट दे दूंगा, वही वही लोग मेरे को वापस से मैसेज कर देना और उन लोगों का मैं पर्सनली मैं इंटरव्यू करवा दूंगा। उसके बाद में फ्रेंड्स दो और जॉब मैं इसी वीडियो में बता दूं कि जिसका भी 40 डब्ल्यू पी एम से लेकर इसका जिसका भी स्पीड है चालीस डब्ल्यू पी एम, ठीक है, इंग्लिश वर्ड की बात कर रहा हूँ मैं, तो जिसका भी ये वाला है, जिसके पास में वाईफाई है, जिसके पास में लैपटॉप है, उनके लिए बीस हज़ार रुपये सैलरी प्लस इंसेंटिव अलग से मिलेगा, ठीक है। ये वाला जॉब का जो नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद मैं थर्ड जॉब बताता हूँ, जिसको भी Work From Office और Work From Home जो जिसको भी चाहिए, चाहे Amzon हो, चाहे यही कंपनी हो, Jio ही हो, चाहे कुछ और हो, Flipkart हो गया, Meesho हो गया, या फिर अदर कंपनी हो गया, उसमें भी अगर आपको जॉब चाहिए, फ्री जॉब की बात कर रहा हूँ मैं अभी, चार्जेबल की जॉब की बात ही नहीं करूँगा मैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग ना बहुत पता नहीं क्या हो, मेरे को समझ ही नहीं आता है। तो फ्रेंड्स जिनका भी <clears throat> जो है इसमें अप्लाई करना था, Jio, Meesho और Work From Home, जो कि Flipkart वगैरह Amzon से लेकर तो जितना भी कंपनी है उसमें अगर जॉब चाहिए Work From Home या चाहे Work Fromoffice, तो उसका नंबर भी मैं दूंगा, वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। दो हो गया वैकेंसी। फर्स्ट वाले में जिसमें था चालीस डब्ल्यू पी एम स्पीड था, उसमें हंड्रेड एंड वन परसेंट है, जिसमें बीस हज़ार सैलरी था, ठीक है। उसका नंबर मैं दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, वहाँ जाके कॉल कर लेना, नाम मेरा बता देना, ठीक है। आदेश चौहान ने कहा है, हम लोग आदेश चौहान के कैंडिडेट हैं, MAHAKAL FREEJOB चैनल है, उनके कैंडिडेट हैं हम लोग। बस इतना सा रेफरेंस आप बता देना आदेश चौहान के नाम से, डेफिनेटली आपका जॉब वहीं का वहीं लग जाएगा, गारंटी घर बैठे ही। Hundred and one percentage stamp paper लिखवा सकते हैं इस जॉब के लिए भले, ठीक है। तो ये था फर्स्ट वाला। सेकंड था इस Jio कंपनी का। तो वो लोग बारह कैंडिडेट जो थे वो लोग प्रोफेशनल रिज्यूम आप लोग बनवा लो, ठीक है। ये मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से, प्रोफेशनल रिज्यूम बनवा लो उनका, फिर से मैं एचआर राउंड के लिए डायरेक्टली मैं वो करवा दूंगा इंटरव्यू। थर्ड जॉब अभी मैं जस्ट बताया भी था कि जिनका जिनका अदर जॉब में जाना है, work from home, work from office में, तो वहाँ पे एचआर रिया का नंबर है, एचआर रिया का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। फर्स्ट जो बताया था जिसका जब चालीस डब्ल्यू पी एम था, जिसका, जिसके पास में वाईफाई अच्छा हो और जिसके पास में लैपटॉप हो, उसका नंबर भी मैं दूंगा, उनका नाम है शान राजपूत। हो गए ना, दो एचआर हो गए हैं अभी, एक एचआर रिया है, सेकंड था शान राजपूत। तो उनको आप मेरा नाम बोल देना, आदेश चौहान ने भेजा है, ठीक है। उनको आप सीवी सेंड करना, लेकिन सीवी कब सेंड करना, जब आपका सीवी एकदम पूरी तरीके से प्रोफेशनल बना लो आप लोग खुद ही, तब जाके। ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इसमें किसी भी तरह का जॉब चार्जेस नहीं लगेगा, ठीक है। उसके बाद में अब एक और इन्फॉर्मेशन बच गया था आप लोगों का कि मैंने ग्रुप में अनाउंस भी किया था फ्रेंड्स कि फ्री जॉब चाहिए या चार्जेबल जॉब चाहिए। तो फोर्टी परसेंटेज लोगों का मैसेज आया था कि हम लोगों को चार्जेबल जॉब ही दे दो। जब मैं चार्जेबल जॉब जब मैं भेजा ना ग्रुप में, तो तुम लोगों का नाटक शुरू हो गया था कि हम लोग चार्जेस क्यों दें, फ्री में जॉब प्रोवाइड करते हो। आप लोग खुद ही बोलते हो चार्जेस वाली जॉब दे दो, फिर बाद में आप लोग ऐसे बात करते हो। कुछ लोग ऐसे भी टाइम पास है मेरे ग्रुप में, अधिकतर जिन लोगों को जॉब चाहिए या नहीं चाहिए वो लोग मैसेज करेंगे इसे और दस दस बार कॉल भी करेंगे। और कब करेंगे, रात की नौ बजे से लेकर तो रात की एक बजे के बीच में। ये लोग हद ही पार करते हैं। ऐसे लोगों को हम लोग आज से रिस्पॉन्स भी नहीं करेंगे, ये मेरा वादा भी है आपसे। क्योंकि मैं अगर फ्री में जॉब देता हूँ ना तो आप लोगों को लेना भी पड़ेगा, और अगर नहीं लेना है तो आप लोग ग्रुप से रिमूव हो जाओ, कोई मतलब भी नहीं है, क्योंकि स्टाफ को परेशान करने से कुछ नहीं मिलेगा। कुछ दिन और बचे हैं, कुछ ही दिनों की बाक-, बात बाकी है। हम लोगों ने खुद ही हमारा खुद का कंपनी और खुद का टेंडर हम लोग खुद ही उतार रहे हैं, सिक्योरिटी लाइन में, ऑफिसर लाइन में, और कुछ ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी कंपनी जिनमें हम लोग हमारा खुद का ही टेंडर चलाएंगे। आप लोग वहीं पे आके आप लोग फ्री, फिर फ्री में जॉब कर लेना, ठीक है। और जिसको आना होगा वो तो आएगा ही सही, जिसको नहीं आना वो जाएगा भाड़ में, कोई मतलब भी नहीं है। और जब हमारा टेंडर जब पास हो जाएगा, जब चल जाएगा ना, कुछ दिन की बा-, बात बाकी है, समथिंग चार या पाँच दिन ही बचे हैं बस। पूरा काम हम लोगों ने सेटअप कर दिया है, बस कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन और कुछ कुछ फॉर्मेलिटी बाकी है, वो लोग, वो हम लोग कर लेंगे कंप्लीट। फिर आप लोग आ जाना हमारे पास में ही, फ्री में जॉब दे देंगे हम लोग।
ठीक है, तो ये सारा इन्फॉर्मेशन मैं इसमें दिया हूँ, ठीक है, इसी वीडियो में। जिसने FIRST PART अगर नहीं देखा हो Work From Home का तो वो लोग देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, जाके चेकआउट जरूर कर लेना। अदर जॉब भी मैं बता दिया था इसी वीडियो में, दो जॉब और अलग से बताया था, निःशुल्क था, work from offi-, home office, work from home, Shan Rajput का नंबर, HR Riya का नंबर और मेरे स्टाफ का नंबर भी। स्टाफ का नंबर भी मैं दे दूंगा, जिसको भी अगर किसी तरह का अगर प्रॉब्लम अगर आता है तो स्टाफ संभाल लेगा, ठीक है। और मेरे को आप कॉल मत किया करो, आप डायरेक्टली मेरे को व्हाट्सअप कर लिया करो, ठीक है, क्योंकि दिन भर कॉल पे लग जाता है वेंडर से ही और कंपनियों से बात करने में ही दिन भर चला जाता है, कोई ना कोई परेशान करता ही रहता है। इसलिए आप मेरे को व्हाट्सअप मैसेज कर देना अगर कुछ प्रॉब्लम आए तो, या फिर स्टाफ तो है ही सही। एक और क्वेश्चन था छत्तीसगढ़ वालों का, तो छत्तीसगढ़ वालों के लिए फ्रेंड्स बहुत सारी जॉब ऐसी भी देखी है मैंने जिनके जो जो फ्रॉड जॉब आई थी, बहुत सारी फ्रॉड जॉब देखी मैंने छत्तीसगढ़ के लिए। और लोग कमेंट करते हैं यूट्यूब में आके, आप लोग छत्तीसगढ़ के लिए क्यों जॉब नहीं निकालते हो, बोलते बहुत हो निकालते नहीं हो, तो क्या मैं फ्रॉड जॉब दे दूँ क्या आप लोगों को? फिर अगर ऐसा अगर आप बोलोगे तो फिर मैं फ्रॉड जॉब भी भेज दूंगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा। फिर बाद में मत बोलना आपने बहुत जल्दी जल्दी में भेज दिया। मैं चाहता हूँ कि आपको जेन्युइन जॉब मिले, हंड्रेड एंड वन परसेंटेज जॉब मिल जाए, ताकि आप लोग अच्छे से जॉब कर पाओ, ठीक है। कुछ कुछ वैकेंसी आ गई है मेरे पास में, चार से पाँच वैकेंसी आई है अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ के लिए, ठीक है, जिसमें ब्रांच रिलेशनशिप मैनेजर की आई थी, सिक्योरिटी एजेंसी की आई थी, सिक्योरिटी गार्ड में, और क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट वगैरह में भी आई थी, ठीक है। तीन चार जॉब आ गई है मेरे पास में, अभी कुछ और वैकेंसी मैं ले रहा हूँ, हो सकता है तो कल या परसों मैं छत्तीसगढ़ वालों के लिए अपडेट कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैंने उत्तर प्रदेश वालों के लिए भेज दिया था, दिल्ली वालों के लिए मैं भेज दिया था। और एक और बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, अकाउंटेंट की जॉब और ऑफिसर की job, security officer, security guard और सिक्योरिटी गार्ड सुपरवाइज़र, चार वैकेंसी में ग्रुप में भेजा था। लोगों का विश्वास नहीं हो रहा था कि ये जॉब फ्रॉड है, ये लो-, ये लोग बहुत कुछ बोल रहे थे ऐसा ही, लेकिन वो जॉब फ्रॉड नहीं है। अगर जिसको करना है वही जाओ, अगर नहीं करना है ना तो हम लोग कोई फोर्स भी नहीं करेंगे आप लोगों को कि आप जॉब करो ही सही, क्योंकि वो जॉब चार्जेबल थी। हालांकि वो जॉब चार्जेबल नहीं थी, वो, वो जॉब थी ही फ्री, क्योंकि उसमें ओनली ऑन शूज़ का और ड्रेस का पैसा लग रहा था, क्योंकि वो आपकी खुद के लिए था, वो हम लोगों के लिए नहीं था, वो आपके खुद के लिए था कि आपको खुद को ड्रेस प्रोवाइड हो जाए और आपको खुद को ही शूज़ प्रोवाइड हो जाए। कोई शूज़ तो मैं नहीं पहनूंगा, नहीं पहनूंगा ना कोई मैं आपका ड्रेस पहनूंगा, पहनना आपको ही है, क्योंकि जॉब आपको ही करना है। उसका चार्जेस लग रहा था, उसमें भी आप लोगों ने इतने डिंग डोंग किए जिसका हद पार कर दिए थे आप लोग। और बहुत सारे बोल रहे थे, बोले कि हम लोग कैसे ट्रस्ट करें। ट्रस्ट अगर नहीं है मेरे चैनल पे जिसको विश्वास है ना वही लोग आना भाई यहाँ पे, क्योंकि मैं बिना विश्वास वालों को मैं लेता भी नहीं है। प्रधानमंत्री भी अगर बना है तो वो भी विश्वास के लिए ही बना था और विश्वास के ऊपर ही बनता है, हर कोई बंदा ऐसे ही बनता है। अगर मेरे चैनल पे जिसको विश्वास है वो करे, वरना ग्रुप से रिमूव हो जाए, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है, क्योंकि हम लोग एकदम जेन्युइन काम अगर कर रहे हैं तो जेन्युइन से आपको रहना भी पड़ेगा। ज़्यादा तीन पाँच अगर की तो आप बाहर हो जाओ, ग्रुप से कोई मतलब नहीं है। ये आप कुछ भी समझो, क्योंकि हम लोग आपकी वजह से बहुत परेशान हो चुके हैं फ्रेंड्स, कि आप लोगों ने हरकतें ही ऐसी ऐसी की थी जिसका कोई जवाब नहीं है। कोई कोई तो बोलता है, बोले ऐसा नहीं होता है, वैसा नहीं होता है। अरे भाई होता है ऐसा ही। अगर मैं अगर जॉब का गारंटी ले रहा हूँ, रिफंडेबल का बात भी किया था, ड्रेस का रिफंडेबल कोई भी नहीं करता है आजकल कंपनी, लेकिन हम लोगों ने ड्रेस का जो रिफंडेबल जो होता है वो भी हम लोगों ने रिफंडेबल की बात की थी। मैं खुद ही बोला था ग्रुप में अनाउंस कर करके, बहुत इतने मैसेज किया था, पचास से ज़्यादा, सौ से ज़्यादा मैसेज किया था मैं जानबूझ के कि आपका ड्रेस का पैसा लगेगा, शूज़ का पैसा लगेगा और वही पैसा आपके वापस रिफंडेबल हो जाएगा अकाउंट के अंदर ही, वापस के वापस ही। लेकिन आप लोगों को शायद समझ में नहीं आ रही थी वो बात। अगर जिसको नहीं आती समझ में तो कोई मतलब नहीं है, मैसेज भी मत करो ना रिप्लाई करो, कोई मतलब नहीं मैसेज करने का स्टाफ को। जिसको जॉब चाहिए, जिसको करना है वो करे। निःशुल्क जॉब है, जिसको अगर चार्जेबल अगर जॉब अगर नहीं करनी है तो निःशुल्क जॉब भी है मेरे पास में, बहुत सारी है, मैं जो कि ग्रुप में भेजता हूँ। करना हो तो फ्री वाली जॉब कर लो ना भाई, हम लोग थोड़ी बोलेंगे आपको कि नहीं भाई आप इसी में करो, फोर्स नहीं करते हम किसी भी बात से, ठीक है। तो ये वाला बात था, पूरा इन्फॉर्मेशन में दे दिया था। निःशुल्क जॉब चाहिए तो निःशुल्क करो, चार्जेबल चाहिए तो फिर एकदम जेन्युइन से जाओ और जेन्युइन से काम करो और जेन्युइन से रहो, फालतू की बात कोई भी नहीं करेगा, ठीक है। तो ये सारा का सारा A to Z information work from home Chhattisgarh वालों के लिए, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बाकी का और कुछ लोकेशन बच गया, हरियाणा वालों के लिए भी मैं दे दिया था, पंजाब वालों के लिए शायद बच गया था, हाँ बच गया था उनके लिए, दिल्ली वालों के लिए भी दे दिया था, उत्तर प्रदेश, लखनऊ, कानपुर की वैकेंसी भी मैं दे दिया था इसी वीडियो में, इसके पहले वाले वीडियो में भी मैं भेजा था, नहीं देखा हो तो चेकआउट जरूर कर लेना यूट्यूब को, एक बार फिर से मेरे चैनल को मिल जाएगा जॉब, गारंटी लेता हूँ मैं। ये सारा इन्फॉर्मेशन मैं इसी वीडियो में जानबूझ के दिया था क्योंकि आप लोगों का हद पार कर दिए थे आप लोग सभी वैकेंसी के लिए। जिसका कैंपस प्लेसमेंट होता है वो लोग इंटरव्यू पे चले जाओ, हो जाएगा जॉब गारंटी से, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट बेस्ट वैकेंसी के साथ में। जेन्युइन अगर रहना है, सीरियसली अगर रहना है तो काम करो, घर पे अगर बैठे हो तो चुपचाप बैठे रहो, फिर मैसेज ही मत करो, कोई मतलब नहीं मैसेज करके, हम लोग रिप्लाई भी नहीं करेंगे जो अगर सीरियस अगर नहीं हुआ कोई भी बंदा तो, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी में।